Hey friends, very good morning. मैं हूं राहुल और आप सभी का Daily Current Affairs के 76 सेशन में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आज का डेट है 30 April 2020 और आज के दिन का जितना भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बन सकता था वो सारा इंपॉर्टेंट Current Affairs मैं आप लोग के लेके आ चुका हूँ। और हाँ दोस्तों, हम लोग आज जितने भी क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं उसके पीछे जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स रहेंगे उसको भी मैं साथ ही साथ जो है आपको बताता चलूँगा। और अगर आपको आज के क्लास का पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए description बॉक्स में आपको जाना होगा, वहां पर लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है आज के क्लास के पीडीएफ का, वहां से आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। और यकीन मानिए जो ये पीडीएफ है बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, क्योंकि इसके अंदर में मैं सारा इंक्लूड कर देता हूँ फैक्ट्स जो कि उस क्वेश्चन से रिलेटेड होते हैं। तो आप जरूर हमारे इस पीडीएफ को डाउनलोड किया कीजिए और अपने दोस्तों को भी जरूर सजेस्ट किया कीजिए, क्योंकि ये पीडीएफ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। दूसरी बात, अगर आप अपने चैनल पे पहली बार पहुंचे हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे चैनल के द्वारा जो भी वीडियोस अपलोड की जाए आपको उसकी notification मिल जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग सबसे पहले आज के क्वेश्चन के साथ। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हाल ही में किसने हुडको के नए सीएमडी का पद भार संभाला है? किसका? तो हुडको का। और यहाँ पर आपके ऑप्शन से आपको इसका सही जवाब देना है। मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि हुडको का पहले फुल फॉर्म क्या होता है। तो देखिए, हुडको का पहले फुल फॉर्म अगर आप जानना चाहते हो तो याद रखिएगा कि housing and urban development corporation limited होता है हुडको का फुल फॉर्म। देखो, ये एक तरह की एक ऐसी लिमिटेड कॉर्पोरेशन होती है जो कि अर्बन एरिया के अंदर में डेवलपमेंट का काम करती है। इसका फॉर्मेशन जो है 1970 के अंदर में हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली के अंदर में। अब रहा इसके क्वेश्चन का जवाब कि हुडको के सीएमडी का पद किसने संभाला है, तो देखो इसका सही आंसर आपका ए यानी कि शिवदास मीना है। कौन? तो शिवदास मीना अभी हुडको के नए सीएमडी के रूप में नियुक्त किए गए हैं। अब देखो यहाँ पर ऑप्शंस में आपको दिया हुआ है विरूपाक्ष मिश्रा। ये विरूपाक्ष मिश्रा कौन है? तो विरूपाक्ष मिश्रा जो है अभी हाल ही में आपको यूनियन बैंक के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। किसको? तो विरूपाक्ष मिश्रा जी को। तो ये याद रखिएगा, अभी हाल ही में Current Affairs से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब देखो ये ऑप्शन सी दिख रहा होगा अजय महाजन। अजय महाजन कौन है? तो अजय महाजन केयर रेटिंग के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। किसके? तो केयर रेटिंग के एमडी और सीईओ बनाए गए हैं अजय महाजन जी को। तो ये भी याद रखिएगा। अब देखो यहाँ पर है एस एस मल्लिकार्जुन राव, ये कौन है? तो ये जो है आपके आ, किसके? तो पंजाब नेशनल बैंक के जो है एमडी और सीईओ हैं। तो ये भी आप इसको याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो मैंने एक क्वेश्चन से रिलेटेड कितने सारे ऑप्शंस के थ्रू भी मैंने आपको चीजें बताई हैं, तो आप इसको सारे को चीजों को जो भी जो चीज मैंने आपको बताई है आपको याद रखनी है। अब देखो यहाँ पर मैंने जैसे कि आपको बताया कि हुडको का हेडक्वार्टर और स्थापना कब हुआ है। आपको मैं एक और चीज़ बताता हूँ। हुडको जब भी हम लोग बोलते हैं ना तो एक चीज़ दिमाग में आने लगती है, वो है हुडको लेक, जो कि हुडको लेक कहाँ है? तो याद रखिएगा कि हुडको लेक झारखंड के अंदर में, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मुझे जैसे ही याद आया हुडको जब मैं पढ़ रहा था तो जैसे ही मुझे हुडको याद आया तो मैं आपको यहाँ पर चाह के लिख देते हैं, आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपके जो है मेमोरी जो है इससे बनी रहेगी, क्योंकि आपको जैसे ही हुडको देखोगे तो सीधा याद आ जाएगा दो चीज़ें, एक तो हुडको लेक याद आएगा, अब फटाक से आपको ये भी आ जाएगा कि शिवदास मीना जी को बनाया गया है सीएमडी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा ये है कि हाल ही में NTPC ने, किसने? तो NTPC ने किस राज्य में हाइड्रोजन कार और बस लाने के लिए परियोजना शुरू किया है? आपके ऑप्शंस यहाँ दिए हुए हैं, लेह, नई दिल्ली, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसका जो सबसे पहले सही आंसर है वो आपको सी यानी कि दोनों होगा, यानी कि लेह और नई दिल्ली दोनों के अंदर में NTPC ने हाइड्रोजन कार और बस लाने का जो है परियोजना जो है इसके लिए किया है स्टार्ट। देखो इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ये है कि NTPC का फुल फॉर्म, NTPC का फुल फॉर्म क्या होता है? तो national thermal power corporation limited इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब इसने क्या किया है, लेह और कहां पर, तो दिल्ली के अंदर में जो है लाने की ये जो है घोषणा की है इसने, हाइड्रोजन बस और हाइड्रोजन कार। अब देखो यहाँ पर NTPC से रिलेटेड पहले एक चीज आपको याद रखनी है कि NTPC का स्थापना कब हुआ, तो इसका स्थापना याद रखिएगा 1975 के अंदर में इसका स्थापना हुआ। इसके मुख्यालय कहाँ है, तो इसके मुख्यालय जो है नई दिल्ली के अंदर में। अब इसके जो है अध्यक्ष कौन है, तो गुरदीप सिंह जो है इसके एमडी और अध्यक्ष है। तो ये सारी चीजें आपको NTPC से रिलेटेड याद रखनी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बात हुई थी लेह की, तो आप सभी को जिस तरह से पता है कि लेह किसकी राजधानी है, तो लद्दाख की राजधानी है जो कि हमारी यूनियन टेरिटरीज है, जिसका फॉर्मेशन कब हुआ है, तो इसका फॉर्मेशन आप सभी को पता होना चाहिए कि इकतीस अक्टूबर, 31 अक्टूबर 2019 को इसका फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है। अब देखो यहाँ के आपको सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसके उपराज्यपाल कौन है, तो उपराज्यपाल कौन है, ऑब्वियस बात है राधा कृष्ण माथुर जी। अगर आपसे जम्मू कश्मीर का पूछ दें तो ऑब्वियस बात है गिरीश चंद्र मुर्मू जी हैं उपराज्यपाल। अब देखो लेह से इंपॉर्टेंट चीजें जो है निकल के ये आती है स्टैटिक के अंदर में कि लेह जो है सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश पहले जो हमारा कौन है, लद्दाख, ये याद रखिएगा उसका कैपिटल है कौन, तो लेह। लेह के अंदर में एक बहुत इंपॉर्टेंट झील है जिसका नाम है आपका पेंगोंग। क्या नाम है, पेंगोंग। ये भी मैंने लिख दिया है तो आप इसको याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है कि पेंगोंग झील कौन से आ, मतलब स्टेट या फिर आपको ऑप्शन दे देगा कि स्टेट या फिर केंद्र शासित प्रदेश के अंदर में, तो आपको इस तरह से आंसर पे टिक करना है। अब देखो लद्दाख में एक बहुत महत्वपूर्ण दर्रा है जिसका नाम है रोजांगला दर्रा। क्या है, रोजांगला दर्रा। याद रखिएगा कि रोजांगला दर्रा जो है कहाँ पर है, तो लद्दाख के अंदर में है। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो है यहाँ पर मैंने इंक्लूड की है, आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न ये कहता है कि हाल ही में किस टेलीकॉम कंपनी ने नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए नोकिया के साथ समझौता किया है। आपके ऑप्शंस यहाँ पर दिए हुए हैं और आपको इसका सही जवाब देना है। तो देखो किसने किसके साथ समझौता किया है, तो यहाँ पर किया है किसके साथ, तो नोकिया के साथ बोला जा रहा है, ठीक है। किसने जो है नोकिया के साथ समझौता किया, तो यहाँ पर जो है इसका सही आंसर वो सी यानी कि एयरटेल होने वाला है। और यहाँ पर हम लोग नोकिया और एयरटेल दोनों के बारे में बहुत अच्छे से समझेंगे कि इसका स्थापना कब हुआ, ठीक है, ये सारी चीजें। अब देखो यहाँ पर देखिए कि एयरटेल ने अपने नेटवर्क क्षमता को बढ़ाने के लिए नोकिया के साथ समझौता किया। अगर आपसे ये क्वेश्चन में पूछ दे कि कितने बिलियन का जो है समझौता हुआ, तो याद रखिएगा एक बिलियन डॉलर का इसके अंदर में समझौता समझौता हुआ है। किसके किसके बीच, तो एयरटेल और नोकिया के बीच समझौता हुआ है एक बिलियन डॉलर का, ठीक है। ये अमाउंट भी आपको याद रखनी है। अगर आपसे ये पूछ दे कि नोकिया का स्थापना कब हुआ, तो नोकिया का स्थापना बहुत पहले हो गया है गाइज। आप याद रखिए कि नोकिया का स्थापना 1865 के अंदर में हो गया है, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर पीडीएफ में डाल दिया है। और अगर आपसे पूछ दे कि एयरटेल की स्थापना कब हुआ तो याद रखिएगा 1995 के अंदर में एयरटेल की स्थापना हुई है। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है, एक तो नोकिया का स्थापना 1865, एयरटेल की स्थापना 1995। अगर आपसे एमडी और सीईओ के बारे में पूछ ले तो आपको ये भी याद होना चाहिए कि भारतीय एयरटेल के जो एमडी और सीईओ कौन है, तो गोपाल विट्टल है जो इसके एमडी और सीईओ है, जो कि भारतीय एयरटेल के हैं। और जबकि अगर नोकिया के आपसे पूछ दे कि इंडिया नोकिया के जो एमडी और सीईओ कौन है, तो याद रखिएगा राजीव सूरी जो या फिर नोकिया इंडिया के एमडी और सीईओ है। तो ये जो चीजें मैंने आपको बताई इससे जुड़ी, ये आपको सारी याद रखनी है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा कि हाल ही में किस बैंक ने स्वयं सहायक समूह एच एस एच सी के लिए विशेष ऋण सेवा शुरू की है? किसने की है, आपको यहाँ पर जवाब देना है। ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए हुए हैं और इसका जो बिल्कुल सही आंसर है वो है इंडियन ओवरसीज बैंक। कौन सा है आंसर? तो इंडियन ओवरसीज बैंक। अब आपको लग रहा है कि इंडियन ओवरसीज का हेडक्वार्टर कहाँ है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो याद रखिएगा कि इंडियन ओवरसीज का जो हेडक्वार्टर है वो ये चेन्नई के अंदर में, ठीक है, याद रखिएगा। और एक और क्वेश्चन बनता है कि यूनाइटेड ओवरसीज का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये आप याद रखिएगा कि सिंगापुर के अंदर। तो देखो दो ओवरसीज बैंक है, एक इंडिया का याद रखिएगा चेन्नई के अंदर में हेडक्वार्टर, यूनाइटेड ओवरसीज बैंक के बारे में पूछ दिया आपको इसका हेडक्वार्टर तो कहाँ, तो सिंगापुर के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है। ये सारी चीजें जो है आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ऑप्शन में कुछ आपको चीजें दी गई है, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है आपको पंजाब नेशनल बैंक, भारतीय स्टेट बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा। अच्छा, अगर आपसे ये पूछ दे कि बैंक ऑफ बड़ौदा के जो हेडक्वार्टर है कहाँ पर है, तो ऑब्वियस सा बात है बैंक ऑफ बड़ौदा यानी कि इसका जो हेडक्वार्टर होगा वो भी बड़ौदा के अंदर में होगा, ठीक है। अगर आपको पूछ दे कि इसका टैगलाइन क्या है, तो इसका टैगलाइन मैंने आपको बहुत बार बताया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडियाज इंटरनेशनल बैंक जो है इसका टैगलाइन है, तो इसको याद रखिएगा। अगर आपको इसका फॉर्मेशन याद रखना है तो 1908 के अंदर में इसका फॉर्मेशन या फिर स्टैब्लिशमेंट हुआ है, किसका, तो बैंक ऑफ बड़ौदा का। अगर आपको इसके एमडी और सीईओ के बारे में पूछ दे तो संजीव चड्डा, कौन, तो संजीव चड्डा जो है, संजीव चड्डा, ठीक है, चड्डा जो है इसके एमडी और सीईओ है, किसके, तो बैंक ऑफ बड़ौदा के। यहाँ पर देखिए अब हम लोग बात करते हैं भारतीय स्टेट बैंक के बारे में। तो भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना कब हुआ ये आपको पता होना चाहिए। तो इसका, इसका जो स्थापना हुआ है वो आपको 1955 के अंदर में हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। इसका मुख्यालय अगर आपसे पूछ लिया जाए तो मैंने बहुत बार बताया है इसका मुख्यालय कहाँ है, तो मुंबई के अंदर में इसका मुख्यालय, ये आपको पता होना चाहिए। अब देखो इसका टैगलाइन के बारे में, इसका दो तीन टैगलाइन है, जैसे कि आपको ये पता होना चाहिए कि प्योर बैंकिंग नथिंग एल्स जो है ये इसका टैगलाइन है। साथ ही साथ ये भी टैगलाइन है the banker of every Indians, तो ये भी आपको टैगलाइन है। अगर आपको एक और ऑप्शन में आपको मिल जाए कि जैसे कि with you all the way, तो ये भी टैगलाइन है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट टैगलाइन है जो कि बोला जाता है भारतीय स्टेट बैंक का है, तो आपको ये तीनों याद रखना है, ठीक है।
चलिए अब यहाँ पर अच्छा रजनीश कुमार जो है इसके अभी अध्यक्ष है, ठीक है, तो आप इनको याद रखिएगा। अगला है कि Punjab National Bank, Punjab National Bank के बारे में आप सभी को पता होना चाहिए कि इसका जो हेडक्वार्टर है कहाँ है, तो नई दिल्ली के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है। किसका? न्यू दिल्ली के अंदर में पंजाब नेशनल बैंक का हेडक्वार्टर है। अगर आपसे ये पूछ दे कि इसका टैगलाइन क्या है, तो इसका टैगलाइन याद रखिएगा कि the name you can bank upon, फिर से the name you can bank upon इसका टैगलाइन है। अगर आपको इसके एमडी और सीईओ के बारे में पूछ ले तो आपको याद रखना है मल्लिकार्जुन राव, जो कि मैंने आपको पहले जो इसके वीडियो इस क्वेश्चन के पहले जो मैंने ऑप्शन में भी डाला था तो उसमें बताया था, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको याद हो गई होंगी और इसका जो सही आंसर है आप सभी को पता हो गया, इंडियन ओवरसीज बैंक, ठीक है। चलिए हम लोग अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने कोविड 19 के चलते पीच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास रद्द किया है? कौन सा? तो पीच ब्लैक 2020 युद्ध अभ्यास रद्द किया। अब इससे पहले तो क्वेश्चन ये उठता है कि पीच ब्लैक 2020 तो ठीक है, तो पीच ब्लैक आखिरकार ये अभ्यास है किसके बीच? ये सबसे ज़्यादा पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठता है। तो अब सब बात है दोस्तों कि आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि पहले कि पीच ब्लैक युद्ध अभ्यास जो है ये है किसके बीच। याद रखिए कि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच पीच ब्लैक युद्ध अभ्यास होता है, ठीक है। और इस बार जो 2020 का होने वाला था उसको कैंसिल कर दिया गया, ठीक है। अब देखो मैं आपको इससे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी बताता हूँ। देखो पहले यहाँ पर लिख दिया मैंने, आप देख सकते हो जिस तरह से लिखा है कि मैंने कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच होने वाला वायु युद्ध अभ्यास था जो कि पीच ब्लैक 2020, इसको रद्द कर दिया गया है और ऑस्ट्रेलिया ने यह निर्णय कोविड नाइन्टीन के चलते लिया है, ठीक है। अब देखिए मैं आपको अब इंडिया अमेरिका, इंडिया रसिया और इंडिया चाइना, इंडिया जापान, इसके बीच जो अभ्यास होते हैं इंडिया के साथ, सारा मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप देखो कि इंडिया अमेरिका, इंडिया अमेरिका के बीच जो अभ्यास होता है, तीन इंपॉर्टेंट अभ्यास है और यही होते हैं, ठीक है, जो कि 19-20 के अंदर में भी जो है यही हुआ है और कोई नया अभ्यास जुड़ा नहीं है। तो याद रखिएगा कि टाइगर ट्रम्प जो कि एक थल सेना अभ्यास है, इंडिया और अमेरिका के बीच होता है। वज्र प्रहार ये भी एक थल सेना अभ्यास है, ये भी आपका इंडिया और अमेरिका के बीच होता है। ये युद्ध अभ्यास ये भी आपका इंडिया और आपको अमेरिका के बीच का एक्सरसाइज है थल सेना का, तो ये भी आप इसको याद रखिए। तो इंडिया और अमेरिका के बीच तीन आपके अभ्यास हो गए, एक्सरसाइज हो गए, एक हो गया टाइगर ट्रम्प, दूसरा वज्र प्रहार, तीसरा युद्ध अभ्यास। इंडिया और रसिया के बीच देखते हैं। इंडिया और रसिया के बीच आप याद रखिएगा कि इंद्र अभ्यास जो कि एक थल सेना अभ्यास है, थल सेना एक्सरसाइज है, तो ये भी आप इसको याद रखिएगा। इंडिया और चाइना के बारे में अगर आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा कि hand in hand, hand in hand जो अभ्यास है, एक्सरसाइज है, वो आपको इंडिया और चाइना के बीच देखने को मिलेगी। अगर आपसे ये पूछ दे कि इंडिया और जापान के बीच कौन कौन सी एक्सरसाइज है, तो देखो दो इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। एक है धर्म गार्डियन। अगर आपको कहीं पर धर्म गार्डियन दिख जाए तो आप याद रखिएगा कि धर्म गार्डियन जो है किसके बीच की एक्सरसाइज है, तो इंडिया और जापान की एक्सरसाइज है धर्म गार्डियन। अगर आपको सेन्यू मैत्री दिख जाए, ठीक है, सेनु मैत्री, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा कि किसके बीच का है, तो इंडिया और जापान के बीच का ये एक्सरसाइज है। कौन, तो सेनु मैत्री और धर्म गार्डियन। देखो एक, एक दो और इंपॉर्टेंट जो कि मैंने यहाँ इंक्लूड नहीं किया वो बता देता हूँ। जैसे कि अगर आपसे ये पूछ दे कि भारत और बांग्लादेश के बीच जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम क्या है, याद रखिएगा संप्रीति। संप्रीति जो एक्सरसाइज जो है वो आपका भारत संप्रीति एक्सरसाइज जो है ये आपको भारत और बांग्लादेश के बीच होती है, ठीक है, आप इसको भी जरूर याद रखें। और भारत और नेपाल के बीच कौन सी एक्सरसाइज होती है ये भी बहुत बार पूछा जाता है, तो याद रखिएगा सूर्य किरण।
सूर्य किरण जो है आपका किसके किसके बीच, तो इंडिया और नेपाल के बीच ये एक्सरसाइज होती है। तो ये सारी जो एक्सरसाइज है दोस्तों ये आपको याद रखनी है। आपको जैसे ही कोई पूछे तो आपको फटाक से आंसर आना चाहिए, ऐसा याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप पीडीएफ में मैंने डाल भी दिया है, आप इसको जरूर डाउनलोड कीजिएगा, उसके बाद आप इसको रिवाइज करते रहिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में झूमा खातून के डोप टेस्ट में फेल होने पर कितने वर्ष का प्रतिबंध लगाया गया है। तो देखो इंडिया के अंदर में जो है डोप टेस्ट के अंदर में फेल होने के बाद ये कितने साल का जो इन पे प्रतिबंध लगाया गया है, किनका नाम पहले याद रखिएगा आप, झूमा खातून। क्या नाम है? झूमा खातून। चार साल का इन पर प्रतिबंध लगाया गया है। कितने साल का? तो चार साल का इन पर प्रतिबंध लगाया गया। अच्छा ये बताइए कि ये झूमा खातून किस खेल से रिलेटेड है? तो याद रखिएगा झूमा खातून एक तरह की मतलब एक रेसर है जो कि एक मिडिल रेसर है, मतलब कि आप कह सकते हो ना कि एक रेंज होता है उसका, उसी के अंदर में भारतीय मध्यम दूरी की धाविका है, एक तरह की रेसर है, ठीक है। अच्छा इन पर चार साल का प्रतिबंध लगा। अच्छा किसने लगाया है? तो याद रखिएगा कि एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट ने इन पर प्रतिबंध लगाया है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन के बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो कि आज का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बॉलीवुड अभिनेता इमरान खान का हाल ही में निधन हो गया है, वो किस बीमारी से पीड़ित थे ये आपको बताना है। अभी हाल ही में जो कि इतने धुरंधर अभिनेता कह सकते हैं, इतने महान अभिनेता थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, और इनकी लास्ट मूवी जो थी वो थी इंग्लिश मीडियम, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। और ये जो किस बीमारी के कारण हुआ इनका मृत्यु, तो ये आपको याद रखना है। इसका सही आंसर ए यानी कि neuro endocrine tumour, neuro endocrine tumour जो है ये आपको इस बीमारी के कारण इनकी मृत्यु हुई। और आपको ये भी चीज़ याद रखना है कि ये जो बीमारी आपको एक लाख लोगों के अंदर में से एक किसी को होता है ये बीमारी, कितने? तो एक लाख लोगों के अंदर में से किसी एक को ये बीमारी होता, होता है। और दुर्भाग्यवश बॉलीवुड अभिनेता, महान बॉलीवुड अभिनेता इरफान खान को ये बीमारी थी और जिसके कारण इनकी हाल ही में मृत्यु हो गई, ठीक है, जो कि एक बहुत बड़ी दुखद बात है। चलिए इसके, इनके बारे में मैंने कुछ यहाँ पर लिखा भी है, आप इसको देख सकते हैं। इरफान खान की इस खबर के बाद बॉलीवुड में शोक की तरह लहर उठ गई है और साल 2018 में इरफान खान को पता चला था कि वह न्यूरोकाइन ट्यूमर से जो पीड़ित है और इस बीमारी के इलाज के लिए इरफान खान लंदन भी गए थे और करीब करीब एक साल भर जो साल भर जो है आपको इलाज भी करवाए वहाँ पर, फिर वापस भारत भी लौटे। फिर अभिनेता इरफान खान अपने इलाज के कारण काफ़ी दिनों तक जो है बॉलीवुड से बॉलीवुड से दूर भी रहे। स्वस्थ होकर लौटने के बाद उन्होंने बॉलीवुड में वापसी की और अंग्रेजी मीडियम की शूटिंग भी की। अगले क्वेश्चन के बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने 2020 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर जीडीपी जो है कितना घटाकर कितना घटाकर जो है सही अनुमान लगाया है कि इतना जो है इनका रहने वाला है मूडीज के अकॉर्डिंग। याद रखिएगा मैंने आपको तीन जो है आपका क्रेडिट रेटिंग के बारे में बताया। पहला तो आप याद रखिएगा मूडीज, दूसरा याद रखिएगा क्या फिच, तीसरा मैंने आपको बताया है क्या कि Standards and Poor, Standards and Poor. ये तीन इंपॉर्टेंट जो है आपकी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है जो कि आपको अमेरिका की है, ठीक है, जो कि सभी देशों की जीडीपी के ग्रोथ के बारे में जो है ये अनुमान लगाती है, रेटिंग करती है। अब देखो पहले जो क्या था कि कोविड नाइन्टीन के पहले मूडीज ने बताया था, मैंने जो कि आपको पहले बार बार बताया भी, 2.5 इसने बताया था, ठीक है। फिच ने कितना बताया था, तो फिच ने एट बताया था। फिर standard and standard and Poor's ने कितना बताया तो 1.8 बताया, ठीक है। ये आपको याद रखना पहले तीनों। लेकिन मूडीज ने अब इसको चेंज कर दिया 2.5 को, 2.5 को घटाकर, क्या मैंने थोड़ा सा गलती से गलत लग गया है, ठीक है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, ये नहीं होगा आपका 0.2 फीसदी कर दिया, ठीक है, डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। तो याद रखिएगा मूडीज के अकॉर्डिंग घटा करके कितना कर दिया गया है, 0.2 फीसदी कर दिया गया है। जबकि मार्च में ये कितना था, 2.5 फीसदी, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, जो कि घटाकर ट्वेंटी मूडीज ने 2021 में वृद्धि दर 6.2 फीसदी रहने का अनुमान जताया है। वहीं मूडीज ने कहा है कि साल 2020 में चीन की वृद्धि दर एक फीसदी रह सकती है। कितना, तो एक फीसदी 2020 के अंदर में, और इंडिया की जो है 0.2 फीसदी रहने वाली, जो कि काफी कम है एक से, ठीक है। चलिए हमारा अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने औद्योगिक विवाद विवाद अधिनियम के प्रावधानों के तहत बैंकिंग उद्योगों को किस तारीख किस तारीख अवधि तक के लिए सार्वजनिक उद्योग उपयोगिता सेवा घोषित किया है? कौन सा सार्वजनिक उपयोगिता सेवा घोषित किया, कितने तारीख तक? आपके ऑप्शंस यहाँ दिए हुए हैं। आपको मैं बता दूं कि इसका सही आंसर जो है आपका होने वाला है 21 अक्टूबर। कितना? तो 21 अक्टूबर आपका बिल्कुल सही आंसर होने वाला है। केंद्र सरकार ने औद्योगिक विवाद अधिनियम के तहत, याद रखिएगा ये अधिनियम भी औद्योगिक विवाद अधिनियम, ठीक है, इसके तहत बैंक उद्योग कहा गया है कि किसी भी तरह का जो उनके द्वारा अभी इस टाइम जो है इस तारीख तक किसी भी तरह का आपका अनशन वगैरह नहीं होना चाहिए, ठीक है। देखो यहाँ पर मैंने लिखा भी है, लागू रहने की अवधि तक बैंकिंग उद्योग के कर्मचारी व अधिकारियों द्वारा कोई भी हड़ताल आयोजित नहीं की जाएगी। वह निर्णय श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनजर किया गया है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। और भारत की आर्थिक गतिविधि काफी अधिक प्रभावित हुई है, इसी कारण ऐसा फैसला लिया गया। अब देखो यहाँ पर बात हो रही है किसकी, तो यहाँ पर बात हो रही है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय की। आपको ये बताना है कि श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अभी मंत्री कौन है। याद रखिएगा संतोष कुमार गंगवार जो है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के मंत्री हैं। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। अब देखिए अगला कुछ प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने बंदरगाहों पर काम करने वाले कर्मचारियों की ड्यूटी ड्यूटी के दौरान कोरोना वायरस से संक्रमण होने से मौत होने पर उनके परिजनों को कितने लाख रुपए का मुआवजा देने की घोषणा की है। यहाँ पर ऑप्शन आपको दिया है, इसका बिल्कुल सही आंसर सी यानी कि डी है। 50 लाख रुपए का मुआवजा देने का घोषणा किया है किसने, केंद्र सरकार ने। अब देखो इससे जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपको बता देता हूँ कि किसको किसको ये मुआवजा मिलेगा। पूरा डिटेल में मैंने यहाँ लिख दिया। देखो केंद्र सरकार ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु होने पर मुआवजों की यह घोषणा 30 सितंबर 2020 तक पहले लागू है, ये आपको ध्यान रखना। कितना तक? 30 सितंबर 2020 तक ही। और उसके बाद स्थिति की समीक्षा की जाएगी। अगर रहा ऐसा केस कि हाँ ऐसा केस जो है दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है, तो उसके हिसाब से इस डेट को भी बढ़ाया जाएगा, ठीक है। और जहाज रानी मंत्रालय ने इस संबंध में एक वक्तव्य जारी किया है और बंदरगाह द्वारा सीधे अनुबंध पर रखे गए या फिर ठेके कर्मचारी पर भी रखे गए उन सभी को जो है उनके परिवारों को अगर मृत्यु हो जाती है कोविड नाइन्टीन की वजह से, तो उन सारे लोगों के परिवार वालों को जो है पचास लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात हुई थी जहाज रानी मंत्रालय, तो आपको ये याद रखना है कि जहाज रानी मंत्रालय के अभी मंत्री कौन है, तो याद रखिएगा मांडविया जो है जहाज रानी मंत्रालय के मंत्री है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना। अब देखिए ये रहा आपका प्रीवियस वीडियो का क्वेश्चन, आपको इसका जवाब हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स पे देना है। क्वेश्चन है, सऊदी अरब में किन व्यक्तियों को अब मौत की सजा समाप्त कर दी गई है? अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियो देखा है तो आप इसका जवाब बहुत आराम से दे पाओगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अपने अपने दोस्तों के ग्रुप्स में, मतलब दोस्तों जो आपका ग्रुप्स है उसके अंदर भी जरूर शेयर कीजिए और उन लोगों को बोलें कि पीडीएफ डाउनलोड करें, पीडीएफ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसके अंदर में जितना इंपॉर्टेंट कंटेंट्स होता है मैं सारा डाल देता हूँ, ठीक है। तो आप जरूर इसको डाउनलोड कीजिए और आपको रिवीजन के लिए काफ़ी मददगार भी होने वाला है। Thank you so much watching this video. मिलता हूँ मैं आपको हमारे अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, घर पर रहें, जय हिंद।